गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है आज की। ये डिस्क्रिप्टिव मोड में होगा, इसलिए बहुत पेशेंस और धैर्य रख के आपको ये क्लास देखनी होगी। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ WEST BENGAL GEOGRAPHY और एनवायरमेंटल लोकेशन, इसके पूरे एनवायरमेंटल स्टडीज़ के, इसके पूरे भूगोल की हम लोग बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर WEST BENGAL में आखिर ज्योग्राफिकल दृष्टिकोण से आखिर क्या-क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। इस क्लास को अगर आपने अच्छे से समझ लिया, आत्मसात कर लिया, एसिमिलेट कर लिया, इंटरनलाइज कर लिया, तो इसके बाद एक लाइव क्लास आने वाली है जहां मैं आपको WEST BENGAL GK का जो स्टैटिक जीके है, ठीक है, उसमें 105 प्लस क्वेश्चंस मैं लेकर आ रहा हूं जो लाइव होगी। इस क्लास के बाद आप सब जुड़े और इसको जिन्होंने समझा है उस 105 प्लस क्वेश्चन करने में उन्हें बहुत मज़ा आ जाएगा। और एग्जाम के दृष्टिकोण से तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। समझिए कि आपका बेड़ा पार हो जाएगा अगर आपने ये कर लिया तो। तो इसमें आपका स्वार्थ भी है और आपको पता है कि अगर आप ये एग्ज़ाम पास कर लेते हैं तो आप जो है इसकी लाइफ टाइम जो है वैलिडिटी जो है आपको मिलेगी। इसकी लाइफ टाइम वैलिडिटी आपको मिलेगी टेट सर्टिफिकेट की, यानी वैकेंसी निकलती रहेगी और आप केवल, अ, जो इंटरव्यू है उसके लिए अपीयर होते रहेंगे। तो गुड मॉर्निंग टू ऑल, मैं RAJESH SIR आप सबका स्वागत करता हूं Kaabil Academy के यूट्यूब चैनल पे। चलिए शुरू करते हैं आज का ये, क्योंकि बहुत लंबा चलेगा तो धैर्य धैर्य बनाए रखें और सुने अच्छे से। यहाँ से हम लोग को जानना है कि आखिर इसके ज्योग्राफिकल लोकेशन में आखिर किन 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 बातों को ध्यान रखना जरूरी है। तो यह है WEST BENGAL GK, खासकर WBTET के लिए, लेकिन ये बाकी सब परीक्षा हो, डब्ल्यू बी सी एस हो, डब्ल्यू पुलिस हो या डब्ल्यू बी पी एस सी हो, सबके लिए है। फिलहाल हम फोकस करेंगे जो हमारी परीक्षा है WBTET, हम उस पर फोकस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने WEST BENGAL का आपसे देख रहे हैं कि हमने यहाँ पे एक नक्शा जो है आप लोगों के लिए यहाँ दे दिया है। इस नक्शे को ध्यान से देखें, ठीक है। पश्चिम बंगाल, WEST BENGAL. तो सबसे पहला क्या है, पश्चिम बंगो, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है, पश्चिम बंगो। याद रखिएगा, कुछ कुछ टर्म्स ही हम लोग को पढ़ने हैं और ज्यादा कुछ नहीं करना है, या तो समझने के लिए समझाने के लिए कुछ है नहीं। पश्चिम बंगो ये जो है भारत के ईस्टर्न, यानी कि जो भारत का जो पूर्वी क्षेत्र है, जो ईस्टर्न पार्ट है, ठीक है, भारत का, उसका एक राज्य है, ठीक है। और ये जो है बंगाल की खाड़ी के बगल में है, जहां इसकी पॉपुलेशन जो है लगभग 91 मिलियन, ठीक है। और इसका जो एरिया है वो 88,752 किलोमीटर स्क्वायर या 34,200 स्क्वायर किलोमीटर यहाँ पे है। WEST BENGAL जो है ये फोर्थ मोस्ट पॉपुलस और thirteenth largest state by area है भारत का। यानी भारत में अगर जनसंख्या के दृष्टिकोण से, जनसंख्या के दृष्टिकोण से देखें तो ये चौथा बड़ा राज्य है अगर आप जनसंख्या के दृष्टिकोण से देखें, यानी कि नौ लगभग, लगभग जो है काफी ज्यादा जनसंख्या है यहाँ की। और, और अगर आप एरिया के दृष्टिकोण से देखें, अगर क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से देखें तो ये भारत का तेरहवां सबसे बड़ा राज्य है, यानी कि थर्टीन, क्या है, thirteen. As well as the eight most populous country sub division of the world. लेकिन अगर आप संसार वर्ल्ड की अगर हम बात करें तो ये आठवां सबसे आठवां सबसे घनी आबादी वाला एक ये हो जाएगा, राज्य हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं इसके इंटरनेशनल बॉर्डर की। तो it borders Bangladesh in the east and Nepal and Bhutan in the north. देखिए ये आपका नक्शा है, ये पश्चिम बंगाल का नक्शा है, east west north and south. यहाँ देखिए नॉर्थ आपको दिया हुआ है, ईस्ट में कौन है, देखिए ईस्ट में हमारा कौन है, बांग्लादेश है, यानी कि पूर्व की तरफ ये बांग्लादेश के साथ इसकी सीमा साझा होती है। और अगर हम नॉर्थ की बात करें तो यहाँ पे देखिए नेपाल और यहाँ पे देखिए भूटान है कि नेपाल और भूटान जो है, सिक्किम स्टेट तो खैर उसके साथ लगा ही हुआ है, नेपाल और भूटान नॉर्थ में है, ठीक है। तो ये हो गया, इसका बॉर्डर ईस्ट में हो गया, यानी और नेपाल और भूटान आपका नॉर्थ में हो गया। बहुत जरूरी है इसके लोकेशन को समझना। It also borders Indian states of, अब भारत के जो दूसरे राज्य हैं जिनके साथ पश्चिम बंगाल के सीमा, पश्चिम बंगाल जो अपना बॉर्डर साझा करता है वहां पर उसकी सीमा लगी हुई है, ठीक है, वह है हमारा उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम और आसाम। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं बिहार है, हाँ, झारखंड है, आपका आसाम है, आपका सिक्किम है, आपका उड़ीसा है, ठीक है। इधर में आपका क्या हो गया, ये सब बंगाल की खाड़ी, जो आप देख रहे हैं क्या है आपका बंगाल की खाड़ी। तो स्टेट बॉर्डर, जहां स्टेट बॉर्डर की ज़्यादा सवाल है तो उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम और आसाम। इसके पूर्व में बांग्लादेश के साथ जो इंटरनेशनल बॉर्डर है और उत्तर में नेपाल और भूटान के साथ इसका जो है बॉर्डर होता है। इसकी स्टेट कैपिटल पता ही है, कोलकाता है, जो तीसरा सबसे लार्जेस्ट मेट्रोपोलिस है, तीसरा सबसे लार्जेस्ट मेट्रोपोलिस में आता है। And seventh largest city by population in India. और भारत में अगर शहरों की जनसंख्या की बात करें तो उस, उस जनसंख्या के हिसाब से जो है ये सातवां सबसे बड़ा शहर है घनी आबादी के दृष्टिकोण से देखें। फ्रॉम 1770 टू 1911, यानी कि 1772 से लेके 1911 तक Calcutta was the capital of British India. तो उस समय भारत जो है वो अंग्रेजों के गुलाम था, ब्रिटिश इंडिया का शासन था। तो 1772 से लेके 1911 तक कलकत्ता जो है ब्रिटिश इंडिया की राजधानी थी। और 1912 से इंडियाज इंडिपेंडेंस इन 1947 तक लेकर, यानी कि भारत की आज़ादी 1947 तक, it was the capital of all of Bengal, पूरे बंगाल की राजधानी बन गई। आफ्टर इंडिपेंडेंस क्या हुआ, Calcutta remain the capital of the Indian state of West Bengal. और उसके बाद जो है आज़ादी के बाद कैलकाटा जो है पश्चिम बंगाल का जो है राजधानी बन गया। उसके बाद ये क्या हो गया, कोलकाता हो गया, ठीक है। तो ये था एक जनरल ओवरव्यू हमारे WEST BENGAL पश्चिम बंगाल के बारे में, जिसकी WBTET 2022 की परीक्षा आप लोग 11 दिसंबर को देने जा रहे हैं। तो काफ़ी अच्छी बातें हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको आप नोट कर लें, एक नोट आप बना लें, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा इसकी पीडीएफ मैं दे दूं आप लोगों को टेलीग्राम पे इस वीडियो के बाद, लेकिन इस वीडियो को ज़रूर देखिए। अगर पीडीएफ उपलब्ध नहीं भी करा पाता हूं तो कम से कम इसकी नोट्स आप करें, क्योंकि जब देखिए जब आप नोट्स बनाते हैं ना, जब अपने हाथों से अपनी उंगलियों से जब चीज़ों को लिखते हैं तो आपका याद करने का 80% काम तो वहीं हो जाता है, है कि नहीं। चलिए आगे देखते हैं।
अब WEST BENGAL का देखते हैं, आगे देखते हैं क्या है, ठीक है। WEST BENGAL में क्या क्या है, it include the Darjeeling Himalaya hill region, यानी कि जो दार्जिलिंग की जो हिमालय जो पर्वत श्रेणी है, ठीक है, Ganges delta, Rarh region, coastal Sundarban और क्या है बे ऑफ बंगाल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पश्चिम बंगाल में किन किन चीज़ों को शामिल किया गया। दार्जिलिंग हिमालयन हिल रीजन है, गंगेज डेल्टा है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, है ना। ये बांग्लादेश से शुरू हो, कोलकाता से लेके आपका मस्जिदी, ढाका से लेके और यहाँ बीच में खुलना आप देख रहे हैं। ये पूरा का पूरा जो एरिया है ये जो है गंगा का मुहाना है, यानी गंगा का मुंह, गंगा जो, गंगा, जो गंगा से जो डेल्टा बनी है उसका मुहाना है। यहाँ हो गया बे ऑफ बंगाल, ठीक है, तो ये शामिल है। राढ़ रीजन जो है वो शामिल है, कोस्टल सुंदरबन और बंगाली खाड़ी। स्टेट्स का जो मेन एथनिक ग्रुप है, जो यहाँ की जो बंगाल की जो मेन जो पॉपुलेशन है वो क्या है, वो बंगाली हिंदूज है। बंगाली है यानी कि बंगाली हिंदूज है जो यहाँ की डेमोग्राफिक मेजोरिटी बनाती है। WEST BENGAL की जहाँ तक अर्थशास्त्र की बात है, यानी कि इकोनॉमी की बात है, किसी भी राज्य का इकोनॉमी आखिर किस पे डिपेंड करता है। उत्तराखंड है, सिक्किम है, तो यहाँ की जो इकोनॉमी है वो टूरिस्ट पे, टूरिज्म पे बहुत डिपेंड करती है। हमारी जो है वो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन यानी कि जो कृषि उत्पादन है और small and medium size enterprise पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है, खासकर कृषि युक्त जो है, कृषि प्रधान राज्य जो है राज्य है, ठीक है। 21 और 22 में the economy of WEST BENGAL जो है वो सिक्स्थ लार्जेस्ट स्टेट इकोनॉमी था इन इंडिया, यानी भारत का जहां तक आप स्टेट इकोनॉमी की बात करें तो पश्चिम बंगाल 21-22 की गणना के हिसाब से छठा सबसे बड़ा जो है राज्य है, जिसका ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जिसे हम लोग जीएसडीपी के नाम से जानते हैं, 15.36 लाख करोड़ का था, यानी 190 बिलियन यूएस डॉलर, ठीक है। And has the country's twentieth highest GSDP per capita of कितना है, यानी जो देश का जो बीसवां सबसे हाईएस्ट स्टेट के हिसाब से जो पर कैपिटा जो इनकम है वह एक लाख इक्कीस हजार दो सौ सड़सठ रुपए, यानी कि लगभग लगभग 1500 यूएस डॉलर। WEST BENGAL के पास दो, आ, वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तो है आपका दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे, जो कि आप यहाँ पे, आ, देख सकते हैं, टॉय ट्रेन के नाम से आप लोग सब कुछ जानते हैं। सिलीगुड़ी से दार्जिलिंग जो घूम पर्वत श्रेणी से होके जाती है, घूम रेंज से होके जाती है, ठीक है। कल मैंने सवाल भी दिया था आपको व्हाट्सएप पे। और एक है सुंदरबन नेशनल पार्क, ठीक है। तो ये दोनों जहाँ पे रॉयल बंगाल टाइगर जो है बहुत फेमस है, और मैंग्रोव का जो पेड़ होता है सुंदरबन में, इसके लिए बहुत जाना जाता है। इसलिए सुंदरबन नेशनल पार्क और दार्जिलिंग हिमालय रेलवे ये पश्चिम बंगाल में दो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। और अभी तो आपको पता है कि यूनेस्को ने भी, अ, दुर्गा पूजा को एक हेरिटेज के रूप में, अ, जो मान्यता दे दी है हाल ही में। And ranks seventh most visited tourist destination in India, और भारत में सबसे ज़्यादा, अ, देखा जाने वाला या टूर किया जाने वाला जो राज्य है उसमें सातवें नंबर पे हमारा पश्चिम बंगाल यानी पश्चिम बंगो आता है। तो इस दृष्टिकोण से भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
आगे देखते हैं, WEST BENGAL की जहां तक खोज हुई थी, इसकी खोज की गई थी मुर्शिद कुली खान के द्वारा। किसको द्वारा की गई थी? मुर्शिद कुली खान के द्वारा, ठीक है। आ, एक इंडिपेंडेंट स्टेट था। 1717 से लेके 1727 तक मुर्शिद कुली खान, जिसे हम लोग मोहम्मद हदी या सूर्य नारायण मिश्रा के नाम जानते हैं, वाज द फर्स्ट नवाब बंगाल। ये बंगाल के पहले नवाब थे, ठीक है। हाजी साफी जो कि एक मुगल नोबल मैन था, उसी ने मुर्शिद कुली खान को क्या कर, क्या कर दिया, खरीद लिया था, ठीक है। गवर्नमेंट की जहाँ तक बात करें, मोटे मोटे तौर पे जो सिंपल सिंपल बात है कि पश्चिम बंगाल की जो खोज है वो मुर्शिद कुली खान ने की थी, ये आप ज़्यादा याद रखें। गवर्नर, अभी जो गवर्नर है वो कौन है ना, सी वी आनंद बोस। चीफ मिनिस्टर पता ही है आपको, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस जो पूरा है, ए आई टी सी जो है उनकी है, ममता बनर्जी हमारे चीफ मिनिस्टर है। हमारे यहाँ का जो लेजिस्लेचर है वो यूनिकैमरल है, जहाँ पे दो सौ चौरानवे सीट्स है, यानी हमारे यहाँ पे विधानसभा और विधान परिषद दोनों ही दोनों ही पाया जाता है। लोकसभा पश्चिम बंगाल से बयालीस सीटें हैं और राज्यसभा का पश्चिम बंगाल से सोलह सीटें हैं। हाई कोर्ट जो है वो कलकत्ता हाई कोर्ट है। ऑफिशियल लैंग्वेज को देखें तो बंगला और इंग्लिश यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है। इसके अलावा आप नेपाली, उर्दू, हिंदी, ओडिया, संताली, पंजाबी और खामतापुरी, राजवंशी, कुरमाली, कुरुख और तेलुगु, ये जो है यहाँ के दूसरे एडिशनल ऑफिशियल लैंग्वेजेस है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे कुछ WEST BENGAL के मिनिस्टर्स के लिस्ट वगैरह दिए हुए हैं। खैर ये तो बदलते रहते हैं, फिर भी आप इसको एक बार जस्ट एक बार देखते चले कि यहाँ पे जो speaker of the house West Bengal legislative assembly है वो कौन है, बीमन बनर्जी है, ठीक है। एग्रीकल्चर जो है यहाँ देखा जाता है श्री शुभान देव चट्टोपाध्याय के द्वारा। उसके बाद जो मेन है जो हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर जो है वो ममता बनर्जी के पास है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डिजास्टर मैनेजमेंट जो EVS के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, disaster management and civil defence जनाब जावेद अहमद खान। एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री जो है वो है श्री मानस रंजन भूनिया। क्या है? मानस रंजन भूनिया। फिशरीज और फॉरेस्ट दोनों हमारा EVS में आता है, तो फिशरीज जो है श्री विप्लव रॉय चौधरी और फॉरेस्ट जो है श्री ज्योति प्रिया मल्लिक जो है देखती हैं। टूरिज्म जो है श्री बाबुल सुप्रियो जो फेमस सिंगर है, जानते हैं। Women and child development and social welfare जो है डॉक्टर शशि पांजा, ठीक है। और water resources investigation and development देखते हैं श्री मानस रंजन भूनिया। तो ये काफ़ी, यानी कि मानस रंजन भूनिया जो है एनवायरनमेंट भी देखते हैं और water resources investigation and development भी देखते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है और किसे किसके पास है ये बहुत ज़रूरी है, इन चीज़ों को देखना समझना। हो सकता है एक आध क्वेश्चन यहाँ से भी आ जाए। अब आगे यहाँ पे कुछ तस्वीरें आपको दी गई हैं, इन तस्वीरों को आप देख लें एक बार। ये हावड़ा ब्रिज है, दक्षिणेश्वर मंदिर है, ये हमारा जो छाऊ डांस है, है ना, दुर्गा पूजा, हमारा जो दीघा बीच है कि नहीं, ये काफ़ी जो हमारा जो टूरिस्ट मेन जो टूरिस्ट अट्रैक्शन है उसकी कुछ तस्वीरें जो आप देख लें, आप अच्छी तरह जानते भी हैं। इसके ऊपर भी एग्जाम में आपके पास क्वेश्चन आ सकता है।
रॉयल बंगाल टाइगर है कि नहीं, ये चीज़ देखिए। दार्जिलिंग का जो एक एक सीन है जहाँ पे आ, किस तरह से जो आ, चाय की जो खेती होती है, एक खूबसूरती, ठीक है, जो एक टूरिस्ट अट्रैक्शन है हमारे पश्चिम बंगाल का। पश्चिम बंगाल के अगर सिंबल की बात करें तो जहाँ तक इसके मोटो का सवाल है तो यह है सत्यमेव जयते, यानी कि ट्रूथ एलोन ट्रायम्फ। सॉन्ग जो है वो है बांग्लार माटिर बांग्ला जॉल, जिसे रविंद्रनाथ टैगोर ने 1905 में लिखा था। डांस यहाँ का है रविंद्रनाट्यम और छाऊ डांस, जो मैंने कहा था मास्क डांस भी जिसे हम लोग कहते हैं। यहाँ का जो एनिमल है, जो मैमल है, स्तनपाई, वो कौन है? फिशिंग कैट, ठीक है। बर्ड है आपका वाइट थ्रोटेड किंगफिशर। यहाँ पे देखिए ये आपका है आ, आपका फिशिंग कैट हो गया। ये जिसकी गले में जो है सफ़ेद रंग का निशान होता है, वाइट थ्रोटेड जो है किंगफिशर है, ये हो गया, ठीक है। फ्लावर कौन है? नाइट फ्लावरिंग जास्मिन, ठीक है ना, रात को जो जो जास्मिन जो निकलता है वो हो गया, ठीक है। फ्रूट जो है यहाँ कौन है? मैंगो। ट्री की जहाँ बात करते हैं तो चाटिम ट्री है, बहुत इंपॉर्टेंट है। रिवर जो है तीस्ता और कौन है? गंगा। स्पोर्ट्स जो है एसोसिएशन फुटबॉल। और जहाँ तक मछली का बात है, फिश की बात है, जिसे बहुत ज़्यादा यहाँ पसंद किया जाता है, तो ये मछली की फ़ोटो आप लोगों को पता ही है, ठीक है। मैं चाहूँगा कि कमेंट बॉक्स में आप इस मछली का नाम मुझे बताएं, है ना, ये कौन सी फ़िश है जो काफ़ी फेमस है बंगाल में, ठीक है, इसका नाम मुझे आप लोग ज़रूर बताएं। मैं देखता हूँ कितने लोग इस सवाल का जवाब दे पाते हैं। जो बंगाल के हो तो ज़रूर दे पाएंगे। तो ये कुछ ज्योग्राफिकल लोकेशन मैंने यहाँ पे दे दिया है जो आप लोगों को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे पश्चिम बंगाल का पूरा आपका नक्शा है, ठीक है। और जहाँ तक फिजियोग्राफिक जोन्स की बात है तो यहाँ पे हिमालय, सब हिमालयन लैंड, सब हिमालयन लैंड्स हो गया, Barind upland, degraded plateau, plateau fringe fens, upper Ganga delta, reclaimed lower Ganga delta, non reclaimed lower Ganga delta और मेदिनीपुर कोस्टल प्लेन, ठीक है। यहाँ पे सारे डिस्ट्रिक्ट वगैरह का नाम है, अलीपुर, बर्धमान, बीरभूम, बांकुड़ा, कुचबिहार, दक्षिण दिनाजपुर, ये सारे जो है डिस्ट्रिक्ट वगैरह के यहाँ नाम दिए हुए एक लोकेशन देखने के लिए। और WEST BENGAL का जहाँ तक फिजियोग्राफिक रीजन का सवाल है, फिजियो जो, जो इसका जो भौतिक जो स्वरूप है, ठीक है, उसमें देखिए यहाँ पे एक है नॉर्दर्न माउंटेन रीजन जो आपका देख रहे होंगे रेड कलर से, यहाँ पे आप देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद है तराई रीजन है जो कि ठीक इसके नॉर्दर्न माउंटेन रीजन के ठीक नीचे है। नॉर्दर्न प्लेन रीजन जो ग्रीन कलर में है, जो ये पूरा जो हिस्सा होता है जो प्लेन का है, है ना। उसके बाद वेस्टर्न प्लेट्यू रीजन जो है ये रहा, ये वेस्टर्न प्लेट्यू रीजन, ठीक है। राढ़ रीजन ये वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं पश्चिम बंगाल का, ये राढ़ रीजन है। साउदर्न प्लेन रीजन जो यहाँ से शुरू हो रहा है, है ना, साउदर्न प्लेन रीजन जो है वो नॉर्दर्न प्लेन रीजन के ठीक नीचे से शुरू हो जाता है जो राढ़ के बगल में है। सुंदरबन का जो रीजन है वो आप यहाँ देख सकते हैं, ज़्यादातर साउथ की तरफ है। और जो कोस्टल है, ठीक है, कोस्टल रीजन जो है वो आप यहाँ देख सकते हैं। तो जहाँ तक फिजियोग्राफिक रीजन की बात है तो इसे लगभग आठ डिवीजन में, आठ भागों में जो है इसे बांट दिया गया है। मोटे मोटे तौर पे आपको एक ओवरऑल व्यू चाहिए, नॉलेज चाहिए, ताकि आप एमसीक्यू वाले क्वेश्चन आराम से कर सकें।
इसमें अगर हम आगे देखें द नॉर्दर्न माउंटेन जो मैंने पहले बताया अभी, यहाँ पे देखिए सारे डिस्ट्रिक्ट वगैरह के नाम दिए हुए हैं जो शुरू होता है दार्जिलिंग, जलपाईगुड़ी, कूचबिहार, उत्तर दिनाजपुर, दक्षिण दिनाजपुर, मालदा, मुर्शिदाबाद, बीरभूम, इधर पुरुलिया, बांकुड़ा, बर्धमान, नाडिया, पश्चिम मेदिनीपुर, पूर्वी मेदिनीपुर, हुगली, हावड़ा, नॉर्थ ट्वेंटी परगना, कोलकाता, साउथ ट्वेंटी परगना वगैरह यहाँ पे दिए हुए हैं। नॉर्दर्न माउंटेन की जहाँ तक बात है, यानी कि जो उत्तरी पहाड़ी क्षेत्र है, तो ये जो सिचुएटेड है northern mountain region is situated on the north western part of West Bengal, यानी पश्चिम बंगाल का जो उत्तरी पश्चिमी जो हिस्सा है, जो उत्तरी पश्चिमी जो हिस्सा है उसका एक पार्ट है। एंड बिलोंग्स टू, और ये किससे बिलोंग करता है, ईस्टर्न हिमालयन रीजन, यानी हिमालय की जो उत्तर की जो पर्वत श्रेणी, पूर्व जो पूर्व हिमालय पर्वत श्रेणी है उसका हिस्सा है। इसमें ये क्या क्या कवर करता है, इसमें आपका आता है दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट, दार्जिलिंग जिला पूरा इसमें आता है, और हमारे जलपाईगुड़ी जिले का कुछ हिस्सा इसके अंदर आ जाता है, ठीक है। This region has high mountain, ये इस, ये जो, ये जो नॉर्दर्न माउंटेन का हिस्सा है, बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ, बहुत ही गहरे गहरे खाई या गॉर्जेस और स्ट्रेप स्लोपिंग रेंजेस यहाँ पे पाए जाते हैं। प्राचीन जो सिल्क रूट है pass through the Pedong city. Pedong city कहाँ है? कालिम्पोंग के नज़दीक। और जिस पेडोंग सिटी को हम लोग सिटी ऑफ ऑर्किड, ऑर्किड जो बहुत सुंदर फूल होता है उसका शहर कहा जाता है, तो इसी रीजन में है, यानी कि नॉर्दर्न माउंटेन में। तो यहाँ से पेडोंग के ऊपर ही मैंने आपको कल एक सवाल दिया था कि सिटी ऑफ ऑर्किड कहा जाता है। तीस्ता नदी, जलढाका और रायडाक, ये जो तीन नदियां हैं ये बहती है इन दिस रीजन में, इसी रीजन में बहती है। Teesta river divides the northern mountain into two part, और ये तीस्ता नदी हमारे इस नॉर्दर्न माउंटेन को दो हिस्से में बांटती है और यहाँ पे एक बहुत गहरे गहरे गॉर्जेस बनाती है। द टू पार्ट्स कौन कौन से हैं? एक है आपका वेस्टर्न और एक है आपका ईस्टर्न माउंटेन, यानी कि पश्चिमी और पूर्वी पहाड़ी का क्षेत्र जो है वो तीस्ता नदी जो है इन नॉर्दर्न माउंटेन को दो हिस्से में बांट देती है। ये आपका ऑलरेडी हम लोगों ने कर लिया, देख लिया है, ठीक है। इसके बाद है वेस्टर्न माउंटेन रेंज, ठीक है। इसमें कुछ तस्वीरें आप देख सकते हैं, बक्सा टाइगर रिजर्व जो है, बिंदु, सेवक, हमारा जो सिलीगुड़ी से दार्जिलिंग आने वाला जो टॉय ट्रेन है जो एक वर्ल्ड हेरिटेज है, है ना, कंचनजंगा वगैरह, ये सब, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वेस्टर्न माउंटेन रेंज देखिए, the two mountain ranges of this region, इस रीजन का पश्चिमी जो पर्वत श्रेणी है वेस्टर्न, पश्चिम बंगाल का जो वेस्टर्न माउंटेन रेंज है, इसकी दो पर्वत श्रेणियां बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक है सिंगलीला और एक है दार्जिलिंग रेंज। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो एमसीक्यू में आपसे पूछा आ सकता है कि सिंगलीला और जो दार्जिलिंग जो रेंज है वो किसका हिस्सा है, तो आपको बोलना होगा वेस्टर्न माउंटेन रेंज का। कल मैंने सवाल भी दिया था। इसमें से जो सिंगलीला रेंज है is located along the border of Darjeeling, Darjeeling के सीमा से जो लगा हुआ है सिंगलीला पर्वत श्रेणी, और किससे, और नेपाल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दार्जिलिंग और नेपाल की सीमा के साथ सिंगलीला पर्वत श्रेणी है।
This range has four important peaks, और इस रेंज में जो सिंगलीला रेंज है इसकी चार मुख्य चोटियां हैं, ठीक है। एक है आपका संदकफू जो 3630 मीटर है, हाईएस्ट पीक है पश्चिम बंगाल। फलूट पैंतीस सौ पंचानवे मीटर, साबरग्राम 3036 और टोंगू 3121 मीटर है, जो सिंगलीला रेंज की चार पर्वत श्रेणियां हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे सवाल आएगा। इसे हम लोग क्या कहते हैं, घूम रेंज भी कहते हैं। क्या कहते हैं, घूम रेंज कहते हैं। और जो वर्ल्ड हेरिटेज टॉय ट्रेन है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, आप लोग घूमे भी होंगे दार्जिलिंग जाने के लिए, 6-7 घंटे लगते हैं जाने के लिए, बहुत ही आराम से जाती है। तो the world heritage toy train of Darjeeling जो है runs from Siliguri Darjeeling through Ghum, और सिलीगुड़ी से दार्जिलिंग जाने वाली, यानी सिलीगुड़ी जंक्शन से ये ट्रेन निकलती है, दार्जिलिंग के लिए निकलती है, हेरिटेज टॉय ट्रेन है, ये घूम रेंज से होके जाती है जो 2247 मीटर का है। और ये क्या है, the highest railway station in the world, यानी कि अगर ऊंचाई के दृष्टिकोण से देखें तो संसार का सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन है। टाइगर हिल जानते ही हैं, 2567 metre is the highest peak of Darjeeling range. Darjeeling range का सबसे ऊंची चोटी जो है वो कौन हो गया, आपका टाइगर हिल, जहां से माउंट कंचनजंगा, और यहां से जो कंचनजंगा की जो पर्वत श्रेणी है जो कि 8586 मीटर है, देखा जा सकता है। बहुत ही सुंदर नराजा, बहुत ही सुंदर जो है नज़ारा होता है। लोग दार्जिलिंग जाके सुबह 4 बजे टाइगर हिल पे जो है, जो सन राइजिंग है, जो सूर्य जो उगता हुआ है, उसका जो, उसकी जो एक जो खूबसूरती होती है वो मतलब शब्दों में बयान नहीं हो सकती, बहुत खूबसूरत है। Hill town Kurseong also lies in then, और जहाँ तक कर्शियांग का, कर्शियांग का सवाल है वो भी इसी रेंज में है। ये हो गया वेस्टर्न माउंटेन रेंज, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैंने बता दी, इसको नोट कर लें। अब आते हैं ईस्टर्न माउंटेन रेंज में, यानी कि जो पूर्वी जो पर्वत श्रेणी है। ईस्टर्न माउंटेन रेंज में जो है इसमें आपका रिचिला इकतीस सौ इकतीस मीटर सबसे हाईएस्ट पीक है। Sinchula range of this region forms the boundary between Bhutan and Jalpaiguri, और इसी रेंज में ईस्टर्न माउंटेन रेंज में जहां रिचिला इकतीस, इकतीस सौ इक्कीस मीटर सबसे हाईएस्ट पीक है, तो ये जो सिंचुला रेंज जो है इस रीजन का, ये भूटान और हमारे जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट के बीच क्या बनाती है, बॉर्डर का काम बनाती, बॉर्डर करती है, ठीक है, सीमा बनाती है। The main mountain pass of this region, और इस रीजन का जो मेन जो माउंटेन पास है वो कौन है, बक्सा पास, जो यहाँ पे आपको अपने बक्सा टाइगर रिजर्व आपने सुना होगा, बहुत ही फेमस है, काफ़ी लोग यहाँ टूरिस्ट, टूर, टूरिस्ट में आते हैं। तो the main mountain pass of this region is Buxa pass which joins India and Bhutan. जो भारत और भूटान को जोड़ने का काम करता है वह है हमारा Buxa pass. Other important peaks of this region, और इसी रीजन का जो सिंचुला रेंज है, इस रीजन का जो दूसरे मुख्य चोटियां है वो है आ, रेनीगंगो और छोटा सिंचुला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहीं पे है सिटी ऑफ कालिम्पोंग, बहुत ही सुंदर जगह है, बहुत कुछ यहाँ देखने के लिए है। और कालिम्पोंग के बारे में कहा जाता है कि पल में मौसम कुछ और होता है, पल में मौसम जो है बदल जाता है, है कि नहीं। बहुत ही सुंदर नज़ारा होता है, ऐसा लगता है कि पूरा शहर अगर मौसम बदल जाए, ठंड आ जाए, तो पूरा शहर जो है दूध में नहा जाता है, ठीक है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है।
अब आते हैं वेस्टर्न प्लेट्यू, जो पश्चिमी पठार है, ठीक है, इसके बारे में देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, तस्वीरें भी आपको यहाँ पे दी गई हैं। The western plateau and the adjoining uplands, यानी कि जो पश्चिमी पठार है और उससे जुड़ी हुई जो बाकी जो ज़मीनें हैं, जगह है, an area comprising of the whole of Purulia district, और ये पुरुलिया जो हमारा जिला है पश्चिम बंगाल का, उसका पूरा पार्ट बनाता है। The western part of Birbhum इसमें आता है, Bankura and Bardhaman district and western Midnapore district. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। The western plateau and the adjoining uplands cover an area comprising the whole of Purulia district, Purulia district का पूरा हिस्सा, बीरभूम का पश्चिमी, बांकुड़ा एंड बर्धमान डिस्ट्रिक्ट और मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट जो है, पश्चिमी हिस्सा जो है इसके अंदर, पश्चिमी पठार के अंदर आ जाता है। ये रीजन जो है ये छोटा नागपुर प्लेट्यू जो आप जानते हैं, जो पठार है छोटा नागपुर का, इसी का हिस्सा है। This plateau region consist of small hill, इसमें छोटे छोटे पहाड़ियां हैं। छोटा नागपुर जो पठार है इसमें जो छोटी छोटी जो पहाड़ियां पाई जाती है, जिसे फेमसली हम लोग डुंगी या टीला के नाम से भी जानते हैं। Important hills in this region are Ayodhya and Baghmundi in Purulia. और इस रीजन का जो इंपॉर्टेंट हिल है वो क्या है, अयोध्या, जिसके ऊपर मैंने कल एक सवा-, सवाल दिया था आपको, ठीक है। और कौन है पुरुलिया में, कौन है, बाघमुंडी है, ठीक है। अब आते हैं गोरा बागरू, गोरा गाबरू। तो गोरा गाबरू जो है 677 मीटर, ये हाईएस्ट पीक है अयोध्या हिल का। मैंने कल इस पे सवाल दिया था आपको कि अयोध्या हिल के सबसे बड़ी चोटी का नाम क्या है, तो गोरा गाबरू, इसकी जो ऊंचाई है वो है 677 यानी 677 metre. Some other hills of this region are Panchet है, भंडारी ऑफ पुरुलिया डिस्ट्रिक्ट है, बेलपहाड़ी ऑफ वेस्ट मिदनापुर है, मामा भागने बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है WBTET में, ठीक है, बहुत चांसेस है इसका आने का कि लोग जानते ही नहीं कि मामा भागने आखिर है क्या। Mama Bhagne and Mathurkali of Birbhum district and Susunia and Biharinath of Bankura district. Many river rise from Chota Nagpur plateau area. यहाँ छोटा नागपुर प्लेट्यू के पहा-, पठारी एरिया से बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं और इनके बहुत छोटे रास्ते होते हैं, मोस्टली इन, अ, बारिश का पानी से जो है, जो है ये भरा रहता है, यानी कि जो बारिश के सीजन में काफ़ी नदियाँ जो है एक्टिव हो जाती है। The rivers flow west to east, और यहाँ से निकलने वाली नदियाँ जो है पश्चिम से पूरब की ओर चलती है। The region between the Kansai and Subarnarekha rivers in Purulia district of plateau is the most elevated portion, ठीक है, यानी कि the reason यानी कांसाई और सुवर्णरेखा नदी के बीच जो पुरुलिया में है डिस्ट्रिक्ट में जो प्लेटू है वो काफ़ी उठा हुआ हिस्सा है, काफ़ी जो है काफ़ी क्या है उठा हुआ हिस्सा है। A hot water spring at Bakreshwar also lies in the district of Birbhum. और बीरभूम में जो है एक हॉट वाटर स्प्रिंग यानी कि गर्म पानी का जो झरना है जो है बकरेश्वर में, वो भी बीरभूम के जिले में ही पाया जाता है, ठीक है। बीरभूम आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये रहा, ठीक है, ये रहा बीरभूम। चलिए आगे देखते हैं। आगे है the plains The plains of the north and south region, ठीक है, द प्लेन्स यानी कि जो समतल जो एरिया है, ठीक है, कहाँ का, नॉर्थ का और साउथ रीजन का। पहले हम लोग ये देखते हैं, यहाँ पे देखिए हमारा यहाँ डुआर्स भी है, ठीक है, किस तरह की एग्रीकल्चर है, खेती है, धान यहाँ पे, अ, रोपा जा रहा है, किस तरह से क्या हो रहा है। देखिए this region extends from Siliguri to coast of Bay of Bengal, यानी कि ये जो रीजन है जो आप यहाँ देख पा रहे हैं, नॉर्थ का और साउथ का, सिलीगुड़ी से शुरू होके बंगाल की खाड़ी के तट तक है, और ये लार्जेस्ट रीजन है WEST BENGAL का, जो बनाता है makes the state a fertile agriculture state, और यही जो है पश्चिम बंगाल का सबसे उपजाऊ धरती यानी कि जो रीजन है तैयार करता है। और ये कई हिस्सों में है, हाँ, this is divided into parts, that is plain of North Bengal and plain of South Bengal, यानी यहीं पे हो जाता है नॉर्थ बंगाल और साउथ बंगाल दोनों का समतल धरती जो है अलग-अलग हो जाता है। तो जैसे कि हम लोग अभी यहाँ पे हैं, मैं जिस जगह पे हूँ ये क्या है, नॉर्थ बंगाल है। साउथ बंगाल जो है कोलकाता साइड जो है वो अलग हो गया। प्लेन्स देख लेते हैं नॉर्थ का। This region covers an area from Siliguri to north bank of river Ganges, that is Malda district. यानी कि जो अगर हम नॉर्थ के समतलीय हिस्से की बात करें तो ये सिलीगुड़ी से लेके मालदा डिस्ट्रिक्ट के गंगा नदी तक, गंगा नदी के पूर्वी किनारे, अ, उत्तरी किनारे तक है, ठीक है। और इसके अंदर दो सब डिवीजन है, दो सब डिवीजन और बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो हो गया आपका तेराई हिस्सा, तराई, दिस रीजन जिसको हम लोग डुअर्स कहते हैं। यहाँ पे देखिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, डुअर्स कहते हैं, ठीक है। और डुअर्स के देखिए इधर में आप, अ, वेस्ट में देखा तो यहाँ बांग्लादेश है, ठीक है, इधर दार्जिलिंग है, यहाँ भूटान है, यहाँ कूच बिहार डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्री है, ठीक है, ये कूच बिहार यहाँ पे है और इसकी बाउंड्री यहाँ पे है। फुंचलिंग भूटान हम लोग के नज़दीक ही है। तो ये तराई का जो रीजन है इसे हम लोग डुआर भी कहते हैं, यानी कि दरवाजा। It is made up of sand, gravels and pebbles brought down by the Himalayan rivers like Teesta, Torsa, Raidak, Jaldhaka and several other small rivulets. यानी कि जो हिमालय से जो निकलने वाली नदियां हैं, तीस्ता, तोरसा, रायडाक, जलढाका, दूसरी बहुत सारी नदियां हैं, इनके द्वारा लाए गए मिट्टी, कंकड़, बालू जो, जो से जो है ये डुआर्स का पूरा एरिया जो है बनता है। The general height of this region is 80 से 100 मीटर, और इस रीजन का जो जनरल हाइट है, जो ऊंचाई है, वो 80 से 100 मीटर की है। और द तीस्ता रिवर जो है has divided this area in two parts. Teesta नदी इस एरिया को दो हिस्से में बांटती है, ठीक है, जिसमें से जो वेस्टर्न पार्ट है, जो पश्चिमी हिस्सा है, उसे तेराई, ठीक है, और जो पूर्वी हिस्सा है उसे डुअर्स कहते हैं। याद रखिएगा, तीस्ता इस, इस जगह को दो हिस्से में डिवाइड करती है, पश्चिमी हिस्सा जिसे हम लोग तेराई कहते हैं और पूर्वी हिस्सा जिसे हम लोग डुअर्स कहते हैं। The Dooars region is further sub divided into Siliguri और वेस्टर्न डुअर्स। उसके बाद जो डुअर्स का जो रीजन है, जो मैंने अभी कहा, इसको हम लोग फर्दर डिवाइड करते हैं सिलीगुड़ी या वेस्टर्न डुआर में, मिडल और जलपाईगुड़ी डुआर और ईस्टर्न और अलीपुर दुआर। अलीपुर दुआर ये जो आप पढ़ते हैं ना अलीपुर दुआर, अलीपुर दुआर, अलीपुर डुआर है एक्चुअली में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तीस्ता क्या करती है, इसे दो हिस्से में बांटती है, ठीक है। एक तो हो गया तेराई, जो वेस्टर्न पार्ट तेराई है, और जो ईस्टर्न पार्ट है डुआर है। अब ये जो डुआर एरिया है ये भी फर्दर डिवाइड होता है, पश्चिमी हिस्से में सिलीगुड़ी कहते हैं, मिडल हिस्सा जिसे जलपाईगुड़ी डुआर्स कहते हैं, और पूर्वी हिस्सा जहां हम लोग रहते हैं अलीपुरद्वार डिस्ट्रिक्ट में, ये हो गया अलीपुरद्वार, ठीक है। This region extends the Siliguri division और Darjeeling district, north and eastern parts of Jalpaiguri district except Buxa Jaintia को छोड़ के जो हम लोग के बगल में है अलीपुरद्वार में, and upper region of Cooch Behar district. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिस एरिया में आप रह रहे हैं यहाँ पे कुछ तेराई, दुआर, सिलीगुड़ी और ये हिमालय से निकले नदियाँ, तीस्ता, तोरसा, रायडाक, जलढाका, इनको बहुत इंपॉर्टेंस से याद कीजिए, पढ़िए, ये बहुत ज़रूरी है। इसके बाद देखते हैं नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है, नक्शा आपको यहाँ दिया हुआ है। और this region extends from the southern end, southern end of the Terai region to the north of the bank of Ganges river, and this region is divided into three categories. तो ये हिस्सा जो है तीन कैटेगरी में डिवाइड होता है। एक है डियारा, याद रखिएगा डियारा के ऊपर क्वेश्चन आए हुए हैं। Diara the area of new alluvial brought by Kalindi river is known as Diara. अब यहाँ पे डियारा जो है क्या हिस्सा है, कालिंदी नदी के द्वारा जो दोमट मिट्टी, ये जो एलुवियल सॉइल है, इससे जो एरिया बना है इसे हम लोग क्या कहते हैं, दियारा कहते हैं। और ये यही एरिया जो है ये हमारे मालदा जिले का जो पश्चिमी हिस्सा है इसको पूरा कवर करता है। याद रखिएगा दियारा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो एलुवियल। कौन नदी लेकर आई, तो कालिंदी, इसी के लिए इसे दियारा कहते हैं। और ये मालदा जिले के पश्चिमी हिस्से को कवर करती है। इसके बाद है बरेंद्र भूमि, काफी क्वेश्चन है इसके ऊपर। A substantial part in the south of West Dinajpur, पश्चिमी दिनाजपुर का, and in north east of Malda is built up with old alluvial, पुरानी दोमट मिट्टी से बना हुआ है, पुरानी दोमट मिट्टी से बना हुआ है एरिया, और इसलिए विच इज कॉल्ड, जिसे कहते हैं बारिंद कहते हैं या इसे हम लोग बरेंद्र भूमि कहते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने देखा है इसके ऊपर काफ़ी एमसीक्यू एग्जाम्स में आते हैं पश्चिम बंगाल में। इसके बाद है ताल, क्या है, द लेक्स और wetlands created by flood water is known as taal, यानी बाढ़ के पानी के द्वारा जो एक झील की जो झील जो है तैयार हो जाता है उसे हम लोग ताल कहते हैं। The areas between the Mahananda and Kalindi river, ये इंपॉर्टेंट है, महानंदा और कालिंदी नदी के बीच का जो हिस्सा है आर प्रोन टू फ्लड, यहाँ पे बाढ़ आता रहता है और इसीलिए इन एरिया में ताल की, ताल का क्रिएशन यानी कि जो झील है उसका, माने एक जो तालाब है उसका क्रिएशन हो जाता है।
आगे आप स्क्रीन पे देखिए, प्लेन्स ऑफ, ये तो हो गया नॉर्थ, नॉर्थ का हमने देख लिया, नॉर्थ बंगाल का। अब देखते हैं हम लोग प्लेन्स ऑफ साउथ बंगाल। तो सबके बारे में थोड़ा थोड़ा जान लेंगे ताकि हमारा पूरा जो जीके है WEST BENGAL का वो क्लियर हो जाए। The lower course of Ganga river, Ganga नदी का जो निचला हिस्सा है, क्रिएट्स द डेल्टा प्लेन। यहाँ पे क्या बनाते हैं वो डेल्टा बनाते हैं, जो बांग्लादेश, ढाका है ना, और आपका गंगा का मुहावना पूरा तैयार करता है जो गंगा डेल्टा, मैंने अभी पिक्चर में दिखाया था आपको। दीज प्लेन्स आर फर्टाइल, काफी उपजाऊ है, और form the entire portion of South Bengal. और साउथ बंगाल, दक्षिणी बंगाल का पूरा हिस्सा गंगा के डेल्टा से ही तैयार होता है और काफी उपजाऊ है। This region has classified into four category, इसे चार हिस्से में बांटते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्या है, delta plain. The river Ganga forms the delta into three distinct parts, that is old delta, mature delta and active delta. तो गंगा नदी क्या करती है, डेल्टा जो है, डेल्टा जो है इसे तीन इंपॉर्टेंट हिस्से में बांटती है, एक ओल्ड डेल्टा, मैच्योर डेल्टा और एक्टिव डेल्टा। एक्टिव डेल्टा के ऊपर क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। पहले देखते हैं मोरीबंड डेल्टा प्लान्स, ये क्या है और ये काफी इंपॉर्टेंट है। पश्चिम बंगाल से, पश्चिम बंगाल के जीके और ईवीएस से सवाल तो आपको रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। District of Nadia, Nadia and eastern parts of Murshidabad district lies in old delta region of Moribund delta plain. Here the delta is completely formed. क्या लिखा हुआ है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ नादिया, नादिया, नादिया जिला और मुर्शिदाबाद जिले का जो पूर्वी हिस्सा है, तो नादिया डिस्ट्रिक्ट और, और आपका मुर्शिदाबाद जिले का जो पूर्वी हिस्सा है ये ओल्ड डेल्टा रीजन जो है बनाता है, ठीक है, जिसे हम मोरीबंड डेल्टा प्लेन कहते हैं, ठीक है। पूरी तरह से this region has been transformed by the erosion and deposition of, deposition of numerous rivers and small canals. यानी यहाँ पे बार बार, अ, मिट्टी के अपरदन और बार बार नदियों का पानी आने से या नहरों का पानी आने से इस रीजन की सृष्टि हुई है। This region is locally known as Bagdi, और इस रीजन को वहाँ के लोग जो है आम भाषा में क्या कहते हैं, बगदी कहते हैं। पूछ देगा आपसे कि बगदी क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट करते चले। मोरीबंड डेल्टा प्लेन पढ़ रहे हैं हम लोग, ये हो गया ओल्ड। अब आते हैं मैच्योर डेल्टा प्लेन में, किसमें आते हैं, मैच्योर में। इसमें Hooghly, Howrah plains of Bardhaman and East Midnapore lies in the mature delta plain. तो मैच्योर डेल्टा प्लेन में हुगली आ गया, Howrah plains of Bardhaman and East Midnapore इस पार्ट में आ गया। तो पूछ सकता है कि मैच्योर डेल्टा प्लेन में कौन कौन से हिस्से आते हैं। अब आते हैं एक्टिव वाले में, एक्टिव डेल्टा प्लेन में south eastern part of South eastern part of south 24 Pargana, यानी कि दक्षिण 24 परगना जो डिस्ट्रिक्ट है इसका जो दक्षिणी पूर्वी हिस्सा है, और southern southern part of north 24 Pargana, और जो उत्तरी 24 परगना है उसका दक्षिणी हिस्सा एक्टिव डेल्टा प्लेन का हिस्सा है, यानी कि साउथ 24 परगना और नॉर्थ 24 परगना, ठीक है। पहले वाले का साउथ ईस्टर्न पार्ट और नॉर्थ 24 परगना का सदर्न पार्ट जो है इसका हिस्सा है। New islands are also formed, और यहाँ पे नए नए द्वीप भी बनते हैं। अब आते हैं राड प्लेन में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है राड प्लेन, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी तस्वीरें आपको दी गई हैं, ये भी देखते चले, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दिस रीजन, राड प्लेन जो है, this region lies between the delta plain and western plateau, यानी कि जो गंगा के, गंगा नदी के द्वारा जो डेल्टा बनाया जाता है और जो पश्चिमी पठार जो हमने अभी पढ़ा, ठीक है, इन दोनों के बीच का जो हिस्सा है उसे कहते हैं राड प्लान, ठीक है। And this region is formed by the silt brought by the tributaries of Mayurakshi, Ajay, Damodar and Rupnarayan river, यानी कि मयूराक्षी, अजय, दामोदर, रूपनारायण नदियों के द्वारा जो सिल्ट यानी कि जो मिट्टी जो लाई जाती है, इसी से इस एरिया का जो है निर्माण होता है। These flow over the western plateau that is made up of laterite soil. और यहाँ पे एक क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कौन सी मिट्टी इनकी तरह लाई जाती है, तो कौन सा होगा आंसर? लेटेराइट सॉइल, ठीक है, जो कि पश्चिमी पठार की ओर ये नदियां बहती है। ये जो रीजन है ये लगभग समुद्री स्तर से 50 से 100 मीटर ऊपर है और ये कवर करता है हमारा बा-, बांकुड़ा, बर्धमान जो है बीरभूम का पूर्वी हिस्सा, ठीक है, एंड वेस्टर्न मुर्शिदाबाद भी आ जाता है, वेस्ट मिदनापुर भी इसके अंदर आता है। और इस हिस्से को हम लोग किस नाम से जानते हैं? इस हिस्से को हम लोग कहते हैं रांगामाटी। इसे हम लोग क्या कहते हैं? रंगामाटी। माटी यानी कि सॉइल, रंगा मतलब रंगा हुआ जो कलर में है, ठीक है। इसके बाद है सैंडी कोस्टल प्लान। क्या है? सैंडी यानी कि जो बलुई तटीय जो, आ, समतल मैदान है। This is coastal strip along the Bay of Bengal in East Midnapore. पश्चिमी मिदनापुर की तरफ जो बंगाली खाड़ी का जो तटीय क्षेत्र है वहां का हिस्सा है। Made by sand and mud deposit, जहां बालू और कीचड़ के जमा होने से इस एरिया का निर्माण होता है। Many sand dunes are form, बालू से बनने वाले जो हवा के द्वारा जो बालू से बनने वाले जो मिट्टी, बालू का जो किला बन जाता है, एक उभार आ जाता है जो आपने देखा होगा रेगिस्तान में, वो भी सैंड ड्यून्स यहाँ बनते हैं। Digha and Kanthi Contai are important sea beaches. अब देखिए यह सैंडी कोस्टल प्लान का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है दीघा और कांथी। और दीघा जो है बहुत ही सुंदर एक बीच है, समुद्र किनारा है।
इसके बाद देख सकते हैं सुंदरबन, जहाँ मैंग्रोव और हमारे आ, भाई साहब रॉयल बंगाल टाइगर भी यहीं पाए जाते हैं। Southern part of north and south 24 Pargana, ठीक है, कहाँ पे है? सदर्न पार्ट ऑफ नॉर्थ यानी कि नॉर्थ 24 परगना और साउथ 24 परगना का दक्षिणी हिस्सा। Alluvial low plains, muddy and saline water यानी कि नमकीन पानी, पानी में नमक की मात्रा ज़्यादा है, ठीक है। Many tributaries, islands, estuaries are the main features of this region. जो यहाँ के माने दोमट मिट्टी, कीचड़ वाली मिट्टी, सलाइन वाटर, ठीक है, काफ़ी यहाँ पे आइलैंड, एस्चुअरीज एंड मेन यहाँ की मुख्य फीचर्स है। दिस रीजन इज डिक्लेयर्ड, और इसी रीजन को declared a UNESCO world heritage site, UNESCO के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया था 1987 में, 1987 में। Many tidal rivers like Bartala, Saptamukhi, Jamuna, Matla, Gosaba इसी रीजन के हिस्से हैं। तो यहाँ की जो नदियाँ अगर आपसे पूछा जाता है तो आप इसको याद रखें, जो मैंने आपको मार्क कर दिया, बरताला, सप्तमुखी, जमुना, माटला, गोसाबा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए कुछ नृत्य वगैरह के बारे में हम लोग बात करेंगे और देख लेते हैं कि चीज़ें क्या है, ठीक है। यहाँ देखते हैं आर्ट्स ऑफ WEST BENGAL, जहाँ भारत की जो कला की बात है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आ, आ, बाउल गान यहाँ पे चल रहा है, डांस वगैरह हो रहा है, छाऊ डांस हो रहा है, कुछ आदिवासी जनजातियों का नृत्य हो रहा है। Musical genre such as Baul हो गया, आपका विष्णुपुरी क्लासिकल हो गया, कीर्तन तो आपको पता ही है, हर आ, हर साल कीर्तन वगैरह का आयोजन होता है। आ, श्यामा संगीत, रविंद्र संगीत, नजरुल गीति, अतुल प्रसादी, द्विजेंद्र गीति, प्रभाती संगीत, है ना, कांता गीति, अच्छा गाना संगीत, आधुनिक गान और बंगाली रॉक, ये सब जो है भारत की जो कलाएं हैं जो यहाँ पे आपको दिया गया है। डांस की जहाँ तक बात है तो गौड़िया नृत्य, ये जो है दिस मार्शल और वार डांस है, इसे मार्शल डांस या युद्ध नृत्य या वार डांस कहते हैं। आर पुरुलिया छाऊ डांस है। पुरुलिया कौन है? Chhau dance. Raibansi dance, stick dance, जहाँ पे लकड़ी के द्वारा, लकड़ी के सहायता से डांस किया जाता है। और लघुर नृत्य, रानापा डांस, धली, पाइका नृत्य और कुकरी नृत्य। ये याद रखिएगा, जो कुछ नृत्य के मैंने नाम यहाँ पर पढ़े हैं, इसमें से पुरुलिया का छाऊ डांस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे हम लोग मार्शल या वार डांस हम लोग कहते हैं, मास्क डांस भी कहते हैं। अब हार्वेस्ट यानी कि वह नृत्य जो फसलों की कटाई या बुआई से जुड़ा हुआ है, जो उस समय यह गीत गाया जाता है, ठीक है, जो डांस है। इसमें से है Gambhira dance of Malda district. Malda जिले का जो गंभीरा नृत्य है ये जुड़ा हुआ है विथ मिथोलॉजी, यानी कि पौराणिक कथा से जुड़ा हुआ है। यानी कि अगर, अगर आपको पूछा जाए मिथोलॉजी से कौन सा डांस जुड़ा हुआ है तो आपका आंसर होगा गंभीरा डांस, जो कि मालदा डिस्ट्रिक्ट का है।
Tusu dance, Nabanna dance, Noila Broto, हाँ, are also related to farming, यानी कि खेती से जुड़ा हुआ जो डांस है उसमें से टूशू, नबन्ना और नोएला ब्रोतो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए जब आप डिस्क्रिप्टिव जी के पढ़ते हैं ना तो चीज़ें कभी-कभी काफ़ी मोनोटोनस और बोरिंग लगने लगती है, ये मुझे पता है। और सबसे बड़ी गड़बड़ जो है ना यहीं पे हो जाती है, यानी यहीं पे आपका पतन शुरू हो जाता है। मुझे पता है कि चीज़ों को इतना सुनना समझना बहुत धैर्य धैर्य की बात है, लेकिन एग्जाम भी तो आप ही को पास करना है ना, आपके जगह कोई और जाके तो एग्जाम देगा नहीं। जो फेस करना है आपको, जो चैलेंज देखना है आपको, तो थोड़ा सा धैर्य रख के, है ना, पेशेंस रख के चीज़ों को धीरे धीरे समझे और लिखते जाए। अगर आप लिखते रहेंगे तो आपको ना बोरियत लगेगी ना कुछ। और अगर वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर सबके साथ करें ताकि Kaabil Academy का ये परिवार बड़ा हो जाए। और सब्सक्राइब कर लें अगर नए हैं, और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो बनती है तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाए। बहुत लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक वीडियो पूरा देखा नहीं है, वीडियो को शुरू से देखें। 92 क्लासेस हो चुकी है, ये कम नहीं है। अगर इतना भी आप देख लेते हैं तो WBTET की परीक्षा आप लोग हंसते हंसते पास हो जाएंगे। हालांकि बहुत सारी वीडियो अभी और आनी बाकी है, ठीक है, तो वीडियो देखते रहें, अपने आप को मैंने पेशेंस रखें। कुछ ट्राइबल डांस भी है, जैसे कि संथाली डांस है, संथाली आदिवासी जनजाति है, राभा यहाँ का जनजाति है, मुंडारी डांस, राजवंशी डांस खासकर कूचबिहार क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, जात्रा डांस, ठीक है, perform to the accompanied of a number of musical instrument भी होता है और क्वाइट एलाबोरेटेड इन नेचर। अब इसके आता है मास्क डांस, छाऊ मास्क, जो कि UNESCO world heritage list of dances में छाऊ डांस जो है, छाऊ मास्क डांस जो कि यहाँ पे मास्क पहन के जो है डांस किया जाता है, एक तरह का युद्ध वाला डांस होता है, ये होता है, ठीक है। उसके बाद गंभीरा मास्क। तो यहाँ के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म या आर्ट फॉर्म मैंने बताया। पिक्चर में आप देखिए किस तरह से यहाँ आदिवासी जनजाति जो है, है ना, भरतनाट्यम, कथक जो भी यहाँ पे है, खासकर छाऊ डांस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ट्राइबल डांस के रूप में संथाली, राभा, मुंडारी, राजवंशी यात्रा को आप ध्यान रखें। इसके बाद हम लोग आते हैं टेराकोटा आर्ट में। टेराकोटा आर्ट के ऊपर कभी मैंने ग्रुप में आप लोगों को मैंने क्वेश्चन दिए थे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम में, लेकिन इसके ऊपर आर्ट, पश्चिम बंगाल के आर्ट एंड कल्चर के ऊपर आपको क्वेश्चन तो आएगा और आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। छः से कम से कम मुझे तो लगता है कि छः से सात नंबर तो यहीं से आएंगे, इसी स्लाइड से आ जाएंगे, मतलब इस पूरे जो वीडियो है इस, इसी से आ जाएंगे। तो देखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ टेराकोटा के बहुत सारे सुंदर सुंदर कलाकृतियाँ आपके सामने दी गई हैं, तो इसको देखें। आर्किटेक्चर देखते हैं। Roofing styles include the Jor Bangla, Dochala, Charchala, Atchala, Deul, Ekratna और पंचरत्ना एंड नवरत्ना। ये सब क्या है? रूफिंग स्टाइल, यानी जो छज्जा, यानी घर का जो रूफ बनाने का, छज्जा बनाने का जो तरीका है, वो तरीकों के कुछ यहाँ पे नाम दिए हुए हैं। ये आर्किटेक्चर में आते हैं, जो बिल्डिंग वगैरह बनाए जाते हैं, जो आर्किटेक्चर का हिस्सा है, उसमें रूफिंग स्टाइल का नाम दिया हुआ है। बिष्णुपुर In West Bengal has a remarkable set of such temples which being built from the Malla dynasty are examples of this style. Malla राजवंश के तरफ से हमारे पश्चिम बंगाल का जो बिष्णुपुर नाम का जगह है, ये यहाँ पे जो जिस तरह के यहाँ पे जो मंदिरें वगैरह जो बने हुई हैं उस समय से, ये काफ़ी अपने आप में अद्भुत है और यहाँ के रूफिंग स्टाइल भी बहुत ही अद्भुत है। अब आते हैं टेराकोटा से बने हुए कुछ गुड़िया वगैरह के बारे में, आपको पता ही होगा, यहाँ पे कुछ दिया हुआ है ऑलरेडी। टेराकोटा और क्ले क्राफ्ट, जो मिट्टी के जो बने होते हैं terracotta, has been the symbol of man's first attempt of craftsmanship. माने कि भारत में अगर मनुष्य का जो पहली कलाकृति आई है वो टेराकोटा ही आई है। Just as the potter's wheel, जैसे कि पॉटर्स व्हील जिसने पूरी दुनिया का चक्र बदल दिया, वाज द फर्स्ट मशीन, पहली मशीन थी invented to use the power of motion for a productive purpose, जहां पे पहली बार गति का इस्तेमाल किया गया कुछ सामान या वस्तु को बनाने के लिए, कि मोशन का इस्तेमाल कैसे एक चरखे पे करके बनाया जा सकता है। ठीक है, अब आते हैं बांकुड़ा हॉर्स, जो कि बांकुड़ा में है। Potters create terracotta horses and elephant. मैंने कल आपको क्वेश्चन दिया था जहाँ पे बांकुड़ा में जो है टेराकोटा से बनने वाले हाथी और हॉर्सेस काफ़ी फेमस है, पूरे भारत में फेमस है, विदेशों में फेमस है। मानसा चाली, Manasa Chali is the idol of goddess Mansa, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे गॉडेस मनसा, मनसा जो माता है जिसकी पूजा होती है, मनसा पूजा होती है, ठीक है। It is a unique terracotta sculpture of Panchmura, Panchmura का WEST BENGAL. कांथा की बात करें, Kantha stitch is one of the most popular handicrafts of Shanti Niketan in Birbhum district of West Bengal India. Bharat के पश्चिम बंगाल में जो बीरभूम जिले का जो शांति निकेतन है, यहाँ का जो कांथा स्टिच है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, यानी कि जो कांथा की जो बुनाई है, हाथ से जो एम्ब्रॉयडरी होता है, हैंडीक्राफ्ट जो है, ये काफ़ी फेमस है। और काफ़ी लोग शांति निकेतन जब जाते हैं घूमने के लिए तो यहाँ से ज़रूर यहाँ की कुछ सुवीनियर अपने घर ज़रूर ले जाते हैं। डोकरा की बात करें तो डोकरा आर्टिसन जो है कलाकृति या Bankura make various kinds of images and figurines of gods and goddesses, birds, animals like Lakshmi, Lakshmi Narayan, Shiv Parvati, है ना, flanked by Ganesh and Kartik, elephants, horses, owls and peacocks, जो यहाँ की मुख्य कलाकृतियाँ हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो टेराकोटा आर्ट है, आर्किटेक्चर है, डॉल्स है, बांकुड़ा हॉर्स है, मनसा चाली है, कांथा है जो कि शांति निकेतन का एक एम्ब्रॉयडरी वर्क है, डोकरा है बांकुड़ा डिस्ट्रिक्ट का, तो बहुत इंपॉर्टेंट है जहाँ पे अलग अलग भगवान और देवी देवताओं की मूर्तियाँ बनाई जाती हैं, तो इनके बारे में नॉलेज आपको होना चाहिए। नेशनल पार्क देखिए, हमारे पश्चिम बंगाल के जो नेशनल पार्क है उनका मैंने यहाँ पे लिस्ट आपको दे दिया है ताकि आपको समझ में आ जाए। इसमें बल्लभपुर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बक्सा टाइगर रिजर्व बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका चीलापाता फॉरेस्ट यहाँ हमारे यहाँ लोकल में ही है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बर्ड सेंचुरी चिंतामणि है, छपरामारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देख सकते हैं, गोरुमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, जल्दापाड़ा नेशनल पार्क जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पे नेवरा, नेवरा वैली के ऊपर काफ़ी क्वेश्चन आ चुके हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद नरेंद्रपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप देख सकते हैं।
आपका उसके रसिक बिल बर्ड सेंचुरी हमारे बगल में ही है, यहाँ पे 20-25 किलोमीटर दूर होगा, ठीक है। Single year national park, Sundarban national park और मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व, ये कुछ मैंने जो टिक कर दिए, हालांकि सारे आप देख ले एक बार, आपको जब देखना है, देखने से आपको समझ में आ जाएगा, एग्जाम में ऑप्शन आएगा, आप देख सकते हैं कि हाँ ये हमारे का राष्ट्रीय जो है वन अभयारण्य है, नेशनल सेंचुरी है, तो नेशनल पार्क है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ डेडलीस्ट साइक्लोन के देख लेते हैं, यानी कि जो चक्रवात जो हमारे बंगाल में तो आते रहते हैं, आपने लास्ट में आपको सुना होगा फनी के बारे में, फनी यहाँ पे आया था, आपने सुना होगा। हालांकि इसमें किसी किसी कोई जान माल का नुकसान नहीं हुआ है ना, और काफ़ी असर पड़ा, बहुत हैवी बारिश और काफ़ी तेज़ी चलने वाली हवाएं चली थी साइक्लोन फनी में, ठीक है। यहाँ पे भोला साइक्लोन जो 1970 में आया, साइक्लोन बी ओ बी जीरो थ्री दो हज़ार दो में, ठीक है। और उसके बाद साइक्लोन बुलबुल 2019 में, साइक्लोन अम्फन, अम्फन भी आपने सुना था, अम्फन और फनी काफ़ी फेमस है 2020 का, साइक्लोन यश 2021 का, तो ये तीनों भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये साइक्लोन जवाद 2021 का, तो ये अम्फन, यास, जवाद और फनी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें यास और जवाद 2021, बुलबुल 2019, अम्फन 2020 और फनी आपका दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और सत्रह सैंतीस में कलकत्ता साइक्लोन से नाम से जानते हैं, Hooghly as the Hooghly river cyclone सैंतीस और the great Bengal cyclone of 1737, the worst natural disaster in India. Bharat का सबसे खराब अगर प्राकृतिक आपदा के रूप में देखें तो 1737 का जो कलकत्ता साइक्लोन था, जिसे हम लोग हुगली रिवर साइक्लोन भी कहते हैं, हुगली नदी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा चक्रवात आया था, ठीक है। और द ग्रेट बंगाल साइक्लोन, जिसे हम लोग ग्रेट बंगाल साइक्लोन भी कहते हैं, 737 में सबसे खराब था। It hit the coastal near Kolkata and the morning of eleventh October seven, यानी ग्यारह अक्टूबर सत्रह सौ सैंतीस की सुबह। और प्रिज्यूमली माना जाता है कि इसने 3 लाख से भी ज़्यादा लोगों की जान ली है, inland and sea and cause wide spread catastrophic damage. और पूरे बंगाल में बहुत या भारत के बहुत सारे हिस्सों में बहुत तबाही मचा दी थी इसने, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इन चीज़ों को समझना, ठीक है। डिजास्टर इन WEST BENGAL, ठीक है, यहाँ पे WEST BENGAL हो जाएगा, खैर हम वही पढ़ ही रहे हैं। कुछ विध्वंस के बारे में आपको जानना है, ठीक है। और यहाँ पे देख लीजिए बहुत सारे दिया हुआ है। उन्नीस सौ तिरानवे का कोलकाता फायरिंग, 2000 का इंडिया बांग्लादेश फ्लड, 2002 का WEST BENGAL साइक्लोन, 2008 का H five N one outbreak in West Bengal काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद है आप लोगों को फ्लू जो आउटब्रेक हुआ था। 2010 का WEST BENGAL फेरी सिंकिंग, 11 का आमरी हॉस्पिटल फायर, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ, उसके बाद संग्रामपुर मिथेनॉल पॉइजनिंग, 16 का कोलकाता फ्लाईओवर कोलैप्स, 18 का Kolkata bridge collapse, football lovers day, ठीक है, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। गैसाल ट्रेन डिजास्टर आपने सुना होगा, आ सकता है। 2006 का कोलकाता लेदर फैक्ट्री फायर जो आग लगी थी चमड़े कारखाने में। 2013 का कोलकाता मार्केट फायर, 17 का WEST BENGAL फ्लड, 17 का WEST BENGAL फ्लड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्टीफन कोर्ट फायर, ये भी देख लीजिएगा। बीकानेर गुवाहाटी एक्सप्रेस जो, जो ट्रेन की पट्टी उतर गई थी। 2013 का छपरामारी फॉरेस्ट ट्रेन एक्सीडेंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सैंथिया ट्रेन कोलिजन और 2006 का WEST BENGAL ट्रेन एक्सप्लोजन। तो ये कुछ डिजास्टर जो विध्वंस या जो घटनाएँ घटी हैं, दुर्घटनाएँ हुई हैं भारत में, ये उनका लिस्ट है। तो आपसे इनके बारे में एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, ठीक है। कुछ नदियों के बारे में यहाँ पे आपको देखिए लिस्ट दिया हुआ है, इसको एक बार आप देख लें। जो पश्चिम बंगाल में जो बहने वाली जो नदी है वो कौन-कौन सी है, इसकी पूरी लिस्ट है, इसके स्क्रीनशॉट ले लें और इसको एक बार आप लोग ज़रूर देख लें, ठीक है। भारत का जहाँ पश्चिम बंगाल का जहाँ तक ड्रेनेज यानी कि जो ड्रेनेज सिस्टम की जो बात है, ठीक है, इसको देख, the state of West Bengal is a land of river, माने कि नदियों का पूरा एक राज्य है। Ganges along with its tributaries flow through Bengal and irrigates this fertile deltaic region. In Paschim Bengal का हिस्सा अगर बोले तो गंगा के द्वारा लाई गई मिट्टी या उससे बने डेल्टा का ही पूरा क्षेत्र है, काफी उपजाऊ है। गंगा और उसकी सहायक नदियाँ जो है इस पूरे क्षेत्र को बनाती है। तो नदियों का एक राज्य है। The state has perennial and non perennial rivers along with lakes and waterfall. कई सारी झीलें, जलप्रपात, झरने, तालाब यहाँ बनते रहते हैं। पश्चिम बंगाल की नदियों की बात करें, the rivers of West Bengal are divided into four category based on their source, यानी कि पश्चिम बंगाल की नदियों को उनके सोर्स और उनका जो नेचर ऑफ फ्लो है, जो बहने की जो प्र-, प्र-, प्रकृति है उनकी, उसके हिसाब से चार हिस्सों में बांटते हैं। Rivers of North Bengal, Gangas and its tributary, ठीक है, गंगा और सहायक नदियां, रिवर्स ऑफ वेस्टर्न प्लेट्यू और रिवर्स ऑफ साउथ और सुंदरबन। तो चार हिस्से में नदियों को उसके स्रोत या उसके नेचर ऑफ फ्लो के हिसाब से हम लोग बांटते हैं। यहाँ पे हमने इसका सब कुछ दिया हुआ है, हालाँकि मैप में तक कुछ समझना मुश्किल है, फिर भी मैंने डाल दिया। नॉर्थ बंगाल की कुछ नदियों के नाम जैसे कि महानंदा, तीस्ता, तोरसा, जलढाका, कालजानी एंड रायडाक, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ों को आप लोग देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। महानंदा रिवर के बारे में बोला है, ये जो है आ, Mahaldiram of Ghum range of Darjeeling district से इसकी उत्पत्ति होती है और ये जो है बांग्लादेश के पद्मा नदी, जिसे वहाँ के पद्मा यहाँ गंगा कहते हैं, उसे मिल जाती है और इसका कुल लेंथ जो है 290 किलोमीटर है। महानंदा नदी सिलीगुड़ी से भी होकर निकलती है, ठीक है। सहायक जहाँ तक नदी की बात है इसकी, its right bank tributaries are Kalindi, Balasan और मेची, और जो उसकी जो बाईं ओर का जो ट्रिब्यूटरीज है वो है नगर, टंगोन एंड यह है पुनर्भावा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ तीस्ता रिवर है, इसके बारे में मैंने आपको डिटेल्स यहाँ दे दिया है। इसकी सहायक तीस्ता नदी की सहायक नदियाँ है रंगी, जलढाका, कालीझोड़ा, लीश, गीश, चेल नाला एंड करोला। तो ये देख ले, ये खाली इन्फॉर्मेशन के लिए है, यहाँ कुछ डिटेल से आपको नहीं करना है, बस जानना है कि जो नॉर्थ बंगाल की जो नदियाँ हैं महानंदा, तीस्ता, तोरसा, जलढाका, कालजनी और रायडाक। जलढाका नदी है, ठीक है, और उसके बाद तोरसा रिवर तो हम लोग को यहाँ से भी निकलती है। और तोरसा के बारे में देखें तो ये कहाँ से इसकी उत्पत्ति होती है? From the Chumbi valley in Tibet and flows into Bhutan, यानी कि तिब्बत के चुम्बी खाड़ी से निकलते हुए भूटान में जाकर गिरती है। और finally this river falls in Jamuna river और अंत में जाके बांग्लादेश के यमुना रिवर से मिल जाती है। और इसकी कुल लंबाई तीन सौ अंठावन किलोमीटर इसका फुल कोर्स है, इसमें मलेंगी, बेला और सुंजाई बोल के तीन इसकी सहायक नदियां हैं। कालजनी नदी भी है, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ओरिजिन होती है Bhutan on the foothills of the Himalayas and the flows north to south passing through the district of Alipurduar. Kaljani हमारे जो पश्चिम बंगाल का जो हम जहाँ जहाँ रहते हैं अलीपुरद्वार, यहाँ कालजनी नदी है। और ये नदी कहाँ गिरती है? ये नदी गिरती है Brahmaputra river after confluencing Torsa river के साथ मिलने के बाद, ठीक है। तो ये इसकी सहायक नदियों के नाम यहाँ दिए हुए हैं, देख लीजिए, ठीक है। रायडक नदी भी है, ठीक है, और इसकी सहायक नदियाँ है Deepa is the tributary of Raidak river. तो जस्ट एक इंफॉर्मेशन है, गंगा और उसकी जो सहायक नदियां है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। The Ganga river originates from Gomukh which is the melting place of Gangotri glacier in the Himalayas of Uttarakhand and travels down the northern plain, ठीक है। तो ये जो गंगा नदी है ये उत्तराखंड, हिमालय के जो उत्तराखंड है वहाँ का जो ग्लेशियर है, हाँ गंगोत्री ग्लेशियर, उसके पिघलने से जहाँ से निकलती है उसे गोमुख कहते हैं। जहाँ से गंगा नदी का उद्गम हुआ है उसे हम लोग गोमुख कहते हैं। बाद में ये उत्तरी समतल स्थल की ओर चली जाती है। टोटल लेंथ जो है पच्चीस सौ दस किलोमीटर है। तो गंगा नदी देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और from Murshidabad to Hooghly it is known as Bhagirathi. Murshidabad से हुगली तक इसे हम लोग भागीरथी के नाम से जानते हैं। And Hooghly, from Hooghly to Bay of Bengal, ठीक है, आ, इसका हुगली रिवर यानी कि हुगली नदी के नाम, हुगली नदी के नाम से जानते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। जहां तक पश्चिम बंगाल की बात है, the northern region of the Ganga is known as Barind. Ganga नदी का जो उत्तरी हिस्सा है उसे बारिंद के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ होता है मालदा, मुर्शिदाबाद, दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट से गुजरती है, ठीक है। तो ये देख ले, ये काफी इंपॉर्टेंट है।
आगे देखें, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा जो है, जिसे हम लोग सुंदरबन डेल्टा भी हम लोग या और द बंगाल डेल्टा भी कहते हैं, ठीक है, या गंगा डेल्टा भी कहते हैं। ये situated at the mouth of the Bay of Bengal, ठीक है, where the Ganga river and Brahmaputra river discharge togetherly into the Bay of Bengal, अंत बंगाली खाड़ी में जाके मिल जाती है। तो यहाँ पे कुछ नदियों के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, हालांकि जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया। गंगा की जो सहायक नदी है ये जान ले, अजय रिवर, मयूराक्षी रिवर, दामोदर, ठीक है, और रूपनारायण। तो अजय, मयूराक्षी, दामोदर, रूप, लगता है कि चार लोगों के नाम हैं, अजय, मयूराक्षी, दामोदर, रूपनारायण, गंगा की सहायक नदियों के रूप में, ठीक है। यहाँ भी उसी के बारे में बोला गया है, आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैंने आपको बता दी हैं। वेस्टर्न प्लेट्यू का रिवर जो है आ, देख लीजिए, Haldi and Subarnarekha, most important rivers of western plateau. कौन कौन? हल्दी एंड सुवर्णरेखा, ठीक है। इसमें हल्दी रेखा, सुवर्णरेखा दोनों के आपके ओरिजिन के बारे में दिया हुआ है, इनकी सहायक नदियां के बारे में दिया हुआ है। और रिवर्स ऑफ साउथ और सुंदरबन, ठीक है, these rivers are fed by the tides, यानी कि जो ज्वार भाटा जो आता है, ज्वार भाटा से आने वाले जो पानी है, इस यही पानी का स्रोत जो है सुंदरबन, यानी कि जो साउथ या सुंदरबन की जो नदियां है उसका मेन स्रोत है ज्वार भाटा। South Bengal is the deltaic region, most of the rivers in the Sundarban region are distributaries of Hooghly river. Some important rivers of the Sundarban region का नाम देख लीजिए, इसमें है ये इच्छामती होगा, ये इंपॉर्टेंट है। इच्छामती रिवर के बारे में सवाल आता है, ये सुंदरबन या साउथ की एक नदी है। रायमंगल, सप्तमुखी, मातला, गोसाबा, हरिभंगा और ठकुरन, ठीक है, ये देख लीजिएगा जो सुंदरबन की कुछ नदियों के नाम है। पश्चिम बंगाल के झील देख लेते हैं, ठीक है, पश्चिम बंगाल के झील के बारे में देख लीजिए। आपका एक है, नाम खाली याद रखना पड़ेगा आपको, भंगजांग सलामंडर लेक है ना, तालबेरिया लेक और आपका सागर दिघी लेक। ये इंपॉर्टेंट तीन जो है लेक जो है आप देख ले, एक है भांगजांग सलामंडर, तलबेरिया और सागर दिघी। अगर इन चीज़ों को याद रख पाते हैं तो यहाँ पे आपको एमसीक्यू क्वेश्चंस को करने में काफ़ी सुविधा होगी। उसके बाद है रविंद्र सरोवर लेक आप देख सकते हैं, ठीक है, मिरिक लेक आप देख सकते हैं और सेंचल लेक आप देख सकते हैं। इसकी पूरी डिटेल आपको दी गई है, लेक का नाम आपको दिया हुआ है। वाटरफॉल, जहां तक जलप्रपात की बात है जो आप देख सकते हैं झरना, तो एक हो गया आपका चांगे विसल खोला वाटरफॉल। चांगे क्या है? One of the famous waterfall is Change waterfall which situated thirty four kilometre away from Kalimpong. Kalimpong से और 34 किलोमीटर दूर नॉर्थ बंगाल, यानी हमारे यहाँ पे एरिया में, एंड वेरी क्लोज टू, और ये सिक्किम बॉर्डर के काफ़ी नज़दीक है। और it locates in Lava, Darjeeling district में है, and makes a pleasant and wonderful picnic spot due to the natural wilderness and scenic beauty of the place. यहाँ की जो, जो जंगलों की जो खूबसूरती है, जो झरना है, जो आसपास का लोकेशन है, वो इतना सुंदर है कि ये बहुत ज़्यादा हॉट टूरिस्ट प्लेस बनाता है। सिक्किम के नज़दीक है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है चांगे। विसल खोला वाटरफॉल भी है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और ये करशियांग में है जो कि दार्जिलिंग का एक हिस्सा है, ठीक है। बहुत ही फेमस पिकनिक स्पॉट है ये वाला, ठीक है। और इसे विसल खोला कहते हैं, क्यों? Because a loud whistle is blowing by the toy train passes through the front of this waterfall. और इसी जलप्रपात के नज़दीक से जो सिलीगुड़ी से दार्जिलिंग तक जाने वाली जो टॉय ट्रेन है उसकी यहाँ पे आवाज़ आती रहती है विसल की, और इसी कारण से इसका नाम विसल खोला वाटरफॉल पड़ा। जहाँ तक आप वेटलैंड्स की बात करते हैं, तालाब वगैरह की बात करते हैं, ठीक है, तो कौन कौन सा है? एक है अहिरन झील wetland, east Kolkata wetland, Rasik Bil wetland. Picture में आप देख सकते हैं, वेटलैंड की तस्वीर आप देख सकते हैं, तो काफी इंपॉर्टेंट है। अहिरन झील वेटलैंड जो है ये कहाँ है? मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट में है। ईस्ट कोलकाता दिया ही हुआ है, कोलकाता में स्प्रेड फैला हुआ है काफी। और रसिक बिल जो है ये हमारे कुच बिहार डिस्ट्रिक्ट, यानी हमारा जो अलीपुरद्वार से लगभग दो घंटे का रास्ता है, लगभग डेढ़ से दो घंटे का रास्ता है कुच बिहार। तो रसिक बिल एक बहुत अच्छा पिकनिक स्पॉट भी है और एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं सतरागाछी वेटलैंड आपको दिया हुआ है यहाँ पे। सुंदरबन वेटलैंड आप यहाँ देख सकते हैं, सुंदरबन की तस्वीर देख सकते हैं, सतरागाछी देख सकते हैं। एक्चुअली सतरागाछी नहीं है, संतरागाछी है, पूरा जो नाम होता है वो संतरागाछी है, सुंदरबन है। और पतला खावा रजोमती वेटलैंड, वेटलैंड बहुत इंपॉर्टेंट है। पतला खावा जो है ये भी कूच बिहार में है। सुंदरबन तो आपको पता ही है जो लोकेटेड है साउथ 24 परगनास, ठीक है। और इसे 2003 में इसे वेटलैंड घोषित किया गया था, ठीक है। और यहाँ पे सॉल्टी और फ्रेश वाटर दोनों का मिश्रण पाया जाता है। संतरागाछी जो है ये कहाँ पे है? इन हावड़ा, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो थैंक यू। ये था जहाँ तक आ, मेरी कैपेसिटी है, जहाँ तक मेरी आ, मेरा सामर्थ्य है, मैंने कोशिश की कि WEST BENGAL GEOGRAPHY और इसके ज्योग्राफिकल लोकेशन, इसकी नदियाँ, झीलें, पहाड़, पर्वत, natural site, art form, dance form का जहाँ तक मैंने कोशिश की, मैंने इसको पढ़ाने की, मुझे लगता है कि आ, मैंने कोशिश की है। गलतियाँ भी मैंने की होगी, ऐसी बात तो नहीं हूँ, इंसान ही हूँ, nobody is perfect in the world, you always try to be perfect, but shortage रह ही जाता है। तो मैंने पूरी कोशिश की है कि जहाँ तक हो सके WEST BENGAL GK जो WBTET, WPSC, WEST BENGAL police, WBCS के लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि आपका जो WBTET 2022 का में आने वाले स्टेट से जो क्वेश्चन है उसका एक पूरा बेस तैयार हो जाए आपका। इसके बाद जो मैं एमसीक्यू कराने वाला हूं ना, वो करके आपको बहुत मजा आने वाला है, बहुत मजा आने वाला है, आपको बहुत मजा आ जाएगा, आंसर देने में मजा आ जाएगा। लेकिन उन्हीं को आंसर देने में मजा आएगा, बता रहा हूं फिर से, जो इस क्लास को बिना बोर हुए मैंने कोशिश की है, क्योंकि देखिए यहाँ कुछ करने के लिए है नहीं, कुछ इन्फॉर्मेशन है आपको शेयर करना है, इसमें कुछ कहानियां तो है नहीं, है ना, कुछ पंचतंत्र की कहानियां मैं जोड़ नहीं सकता कि मैं इसको इंटरेस्टिंग बना दूं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दे, शेयर तो कर दे। मैं चाहता हूं आप लोग सब इसको शेयर करें ताकि Kaabil Academy का परिवार बहुत बड़ा हो जाए भारत में, क्योंकि हम चाहते हैं कि इस देश का हर एक बच्चा जो पढ़ना चाहता है ना, लेकिन आज वो अपने एक पैसे की कमी के चलते पढ़ नहीं पाता है। लोग वीडियो बनाते हैं और फिर बाद में कहते हैं इसे ऐप से खरीद लीजिए, है कि नहीं। कुछ वीडियो डाल देते हैं, कुछ प्रीमियम वीडियो। एजुकेशन एक सस्ता हो गया, एक प्रीमियम हो गया। हमारे यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। Kaabil Academy में हर एक बच्चा जो पढ़ना चाहता है, ठीक है, वो पढ़ सकता है, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकता है, और हर वो चीज़ जो आपको पढ़ने के लिए चाहिए वो आपको मुहैया कराई जाएंगी। तो बिल्कुल चिंता ना करें, जुड़े रहे Kaabil Academy के साथ। लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, बताएं आपको कैसा लगा, त्रुटि हो गई तो क्षमा करें, ठीक है। सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। आपसे अगले वीडियो में ज़रूर मुलाकात होगी मेरे साथ, तब तक आप सब अपना पूरा ख्याल रखें। Thank you.